नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, Janpath on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvindkejriwal जिस तरीके से चीजों को इधर से उधर करते हैं, सचमुच वो हैरान कर देने वाला है। आज क्योंकि तेरह तारीख को Supreme Court ने आम आदमी पार्टी के दफ्तर पर अतिक्रमण को लेकर गंभीर टिप्पणी की थी। Supreme Court ने आम आदमी पार्टी के लिए कहा था कि आम आदमी पार्टी ने जो जमीन जैसा जहाँ पर अपना राष्ट्रीय कार्यालय खोला हुआ है, वो जमीन किस तरीके से कब्जाई हुई है, ये एक बड़ा मामला था। इस मामले के बाद Supreme Court ने कई तरीके की कई गंभीर टिप्पणियाँ Arvind Kejriwal एंड कंपनी पर की थी, लेकिन आज उस Supreme Court की टिप्पणी पर आज आम आदमी पार्टी ने अदालत में जिस तरीके से अपना बचाव किया, जिस तरीके से उस दफ्तर को लीगल बताया, सचमुच हैरान कर देने वाला था। आम आदमी पार्टी ने कोर्ट के अंदर ये कहा कि जो जमीन राउज एवेन्यू कोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए आवंटित की गई थी, दरअसल वो जमीन पहले ही आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय कार्यालय के लिए आवंटित कर दी गई थी और इसका जो आवंटन था वो दिल्ली सरकार ने कानूनी रूप से पहले ही आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दफ्तर बनाने के लिए दे दिया था, यानी कि दिल्ली सरकार ने आवंटित कर दिया था ये कार्यालय के लिए कि आम आदमी पार्टी अपना कार्यालय इस राष्ट्रीय जो अब राष्ट्रीय कार्यालय इस जमीन पर इस जगह पर बना ले। तो ये आज उन्होंने रखा। इसके अलावा इसके अलावा Arvindkejriwal ने ये भी कहा कि Arvindkejriwal की तरफ से जो वकील पेश हुए थे Supreme Court में बेंच के सामने, उन्होंने ये भी दलील दी कि ठीक है, जो Supreme Court ने कहा है कि इस अतिक्रमण को तुरंत हटाया जाए, उस पर भी रोक लगाई जानी चाहिए। इसके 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 पक्ष में जो दलील दी गई Kejriwal की तरफ से, दिल्ली सरकार की तरफ से, वो ये कहा गया कि देखिए अभी जिस तरीके से जो जब तक एनडीएमसी एरिया के अंदर, यानी कि जो लुटियन जोन है, एनडीएमसी एरिया है, वहाँ पर जब तक पार्टी के लिए कोई दूसरा कार्यालय स्पेस जारी नहीं कर दिया जाता, नहीं दे दिया जाता, तब तक हमारे कार्यालय को यहीं पर रहने दिया जाए, क्योंकि किसी भी पार्टी का राष्ट्रीय कार्यालय है और बहुत जल्दी लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और जो दूसरी जो अन्य पार्टियाँ हैं उनके सबके राष्ट्रीय कार्यालय हैं और चुनावों को यहाँ से वो हैंडल करेंगे, इसलिए तुरंत खाली ना कराया जाए। हाँ, इतना जरूर कहा गया कि जैसे ही उन्हें दूसरा कार्यालय की जमीन मिल जाएगी एनडीएमसी एरिया में, वो इस कोर्ट कॉम्प्लेक्स की जमीन को जो Supreme Court बता रही है उसको तुरंत खाली कर देंगे। ये आज जो Arvind Kejriwal हैं उनकी तरफ से कहा गया। इसके अलावा जो Arvind kejriwal की तरफ से कहा गया कि जो ये जो जमीन थी जो जिस पर इनका राष्ट्रीय कार्यालय बना हुआ है, ये दो, दो हजार तेरह फरवरी को Supreme Court ने बहुत गंभीर टिप्पणी इन पर की थी। इन्होंने कहा कि ये 2015 में दिल्ली सरकार ने आपके लिए, आपके लिए कानूनी रूप से आवंटित की थी, आम आदमी पार्टी के कार्य राष्ट्रीय कार्यालय के लिए कानूनी रूप से इसको आवंटित कर दिया था 2013 में, जबकि 2023 में जो केंद्र सरकार का लैंड एंड बिल्डिंग डिपार्टमेंट है एलएनडीओ, उसने 2023 में इसे राष्ट्रीय, इसे राउज एवेन्यू कोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए आवंटित किया। यानी कि ये जो है ये पहले ही 2015 में आवंटित कर दी गई थी और ये 2023 में आवंटित, मतलब ये दिखाने की कोशिश की गई कि जो, जो राउज एवेन्यू कोर्ट के लिए जो केंद्र सरकार के एलएनडीओ डिपार्टमेंट ने जो राउज एवेन्यू कोर्ट कॉम्प्लेक्स के लिए जो जमीन चिन्हित की थी वो 2023 में चिन्हित की थी, लेकिन इससे पहले ही 2015 में ही जो दिल्ली सरकार है उसने कानूनी रूप से आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय कार्यालय के लिए ये जमीन आवंटित कर दी थी। तो इसमें भी उन्होंने ये दिखाने की कोशिश की कि किस तरीके से इनके साथ ये जस्टिस नहीं हुआ है, ये गलत काम होने जा रहा है, लेकिन क्योंकि मामला Supreme Court का है और क्योंकि कोर्ट कॉम्प्लेक्स से जुड़ा हुआ है, इसलिए हम इसे खाली करने के लिए तैयार हैं। और जो, जो हाई कोर्ट ने, जो Supreme Court ने, Supreme Court ने अतिक्रमण को लेकर तुरंत हटाने वाली जो टिप्पणी थी, जो बात कही थी, उसे लोकसभा चुनाव पर बुरा असर पड़ने की बात कहकर उन्होंने कहा कि इसको थोड़ा टाला जाए ताकि ये चुनाव हो जाए, उसके बाद हम इसे खाली कर देंगे। जो आपको हम ये बताते हैं, दरअसल ये मामला पूरा था क्या कि 13 फरवरी को Supreme Court में डीवाई चंद्रचूड़ की जो सीजेआई की बेंच है उसके सामने एक मामला आया और उसमें यह कहा गया था कि हाई कोर्ट के जो जमीन है ये राउज एवेन्यू कोर्ट कॉम्प्लेक्स के पास, वो वहाँ पर हाई कोर्ट के जो जजेस वगैरह उनके यहाँ पर उनके लिए कॉम्प्लेक्स एक तैयार किया गया था और उस कॉम्प्लेक्स पे एक जो पार्टी है, आम आदमी पार्टी, दिल्ली की सत्ता पे जो आसीन है, उसने वहां पर कब्जा कर रखा है अवैध रूप से। तो एक बार वहां पर जब ये पूरी टीम जब गई एनडीएमसी लुटियन जोन्स की और इन सब अफसरों की, तो उस उस टीम को वापस कर दिया गया आम आदमी पार्टी के लोगों ने और ये कहते हुए मना कर दिया कि यहाँ पर हमारा कार्यालय है, इसलिए इसको खाली नहीं किया जा सकता। तो इस मामले को जो सीजेआई की कोर्ट बेंच थी उसने बड़ी गंभीरता से लिया और 13 फरवरी को बहुत गंभीर टिप्पणी की थी। न्याय मित्र सीनियर वकील के परमेश्वर ने इस पूरे मामले को उठाया था सीजेआई के कोर्ट बेंच के सामने, तो इस पर कोर्ट बहुत सख्त नाराज हुई और उन्होंने तुरंत इसे खाली करने के आदेश दे दिए थे। लेकिन आज उस मामले पर अगली सुनवाई आज के लिए फिक्स की गई थी। आज जब सुनवाई हुई तो उन्होंने जो आम आदमी पार्टी की तरफ से वकील पेश हुए थे, उन्होंने बहुत स्पष्ट रूप से कह दिया कि अभी लोकसभा चुनाव है और इस पर बहुत बुरा असर पड़ेगा अगर हमारा कार्यालय नहीं होगा, कार्यालय होना चाहिए और लुटियन जोन्स में कोई दूसरा स्पेस जब तक नहीं मिल जाता है तब तक Supreme Court अपनी इस टिप्पणी पर थोड़ा सा उनको मोहलत दे, विराम लगाए कि तुरंत अतिक्रमण हटाया जाए, यानी कि तुरंत वहां से राष्ट्रीय कार्यालय को हटा लिया जाए। इस पर उन्होंने एक तरीके से मोहलत तक मांगी है और ये जब तक ये रहेगा, जब तक उन्हें दूसरी जमीन नहीं मिल जाती है एनडीएमसी एरिया में, तब दूसरा ऑफिस स्पेस नहीं मिल जाता, तब तक इस मामले को थोड़ा सा ठंडे बस्ते में डाला जाए, अदरवाइज हम इसे खाली कर देंगे। Supreme Court ने जो पीडब्ल्यूडी के सचिव और दिल्ली सरकार के सचिव और जो कहा जाए कि केंद्र सरकार के सचिव को तलब किया था आज ये बताने के लिए कि वो इस मामले पर, इस जमीन के में जो अतिक्रमण है इस पर आगे कार्रवाई कैसे करेंगे और इसको जल्दी से जल्दी कैसे खाली कराएंगे। इस पर आज arvindkejriwal की तरफ से जो वकील पेश हुए उन्होंने जिस तरीके की दलील दी, वो एक तरफ तो एक तरफ तो ये ये कहने की कोशिश थी उस दलील में कि जो केंद्र सरकार कर रहा है वो गलत कर रहा है और जो एलएनडीओ ने जो जमीन अलॉट किया वो गलत तरीके से की है, और क्योंकि इनको तो 2015 में ही अलॉट हो गई थी, दिल्ली सरकार ने कानूनी रूप से आम आदमी पार्टी के नाम कर दी थी, और इधर जब केंद्र सरकार के एलएनडीओ डिपार्टमेंट ने ये 2023 में इस जमीन को चिन्हित किया तो इस तरीके से उन्होंने ये भी बताने की कोशिश की कि यह मामला पूरा गलत था। लेकिन बहरहाल जो भी हो, आम आदमी पार्टी ने इस पर आ, इस, इस पर मोहलत मांगी है और ये मोहलत लोकसभा चुनावों के चलते है ताकि लोकसभा चुनावों तक किसी तरीके से इस पूरे मामले को रोका जाए और इन, इन जो आम आदमी पार्टी की जगह छीनने से, राष्ट्रीय कार्यालय छीनने से जो उनकी फजीहत होने वाली है उससे उन्हें बचाया जाए।
तो कहने का मतलब यह है कि आम आदमी पार्टी ने एक तरफ जहां तल्ख टिप्पणी करने की कोशिश की, वहीं पर अपने आप को बचाव करते हुए और अपने आप को बचाते हुए इस मामले पर मोहलत भी मांग ली। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें, हमें इससे ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।